Theories of Moral Development में Coulbers की थेरी है लेकिन उससे पहले जो है इसकी थेरी बताने से पहले मैं चाहूंगी आपको थोड़ा सा Gene Piajay की थेरी बताऊं कि वो बच्चों में morality develop करने के बारे में उसका point of view जो है वो क्या है So Gene Piajay especially focused on the moral lives of children He studied the way children play games in order to learn about children's beliefs about right and wrong Games जो है और videos जो है और media effect जो है ये morality को develop करने में और moral values को inculcate करने में बड़ा important है क्योंकि हमारे सामने कुछ models अभी आप देखें अभी dramas किस किसम के आ रहे हैं और बच्चे गेम्स किस किसम की खेल रहे हैं उन जो गेम्स ओ खेह रहे हैं उसमें सारा जो है वो aggression है बचे aggressive गेम्स जब खेलते हैं तो उनकी automatically aggression उनमें बढ़ता है और वो बड़ों की respect जो है वो बड़ी काम करते हैं क्योंकि उन्हें सिर्फ अपनी गेम के targets को achieve करना होता है जिसमें उन्होंने killing करनी हैं बड़ी ज्यादा ये बड़ी ज्यादा cognitively उनके brain को बहुर तरह डिस्टरब करती है और emotionally वो बड़े डिस्टरब होते हैं इस तरह की killing से और target गेम्स को खेलने से target achieve करने के लिए हमेशा बच्चों को वो गेम्स दिलाएं जिसमें उनको coins मिल रहे हैं, achieve कर रहे हैं हो रहे हैं, killing और gun वली गेम्स और इस किसम की वो तमाम चीज़ें जो उनके अंदर regression लाएंगी और society में नुकसान पहुंचाने वाली हैं, यही बचे बड़े होके जो हैं इनके अंदर negative feelings आती हैं और society में जो crimes होते हैं वो चुके बच्पन में वो यही देखता आ रहा है उसके अंदर brain के अंदर आपने देखा है अभी society में कितनी हमने examples देखी जिसमें कुछ aggressive games की वज़े से बच्चों ने murder तक कर दिये, और वो उसमें उन्होंने अपने आपको hero दिखाया हुआ है कि मैं hero हूँ जिस तरह वो killing करता है मैं भी उस model को जो है apply करके देखता हूँ कि ऐसा होता भी है कि नहीं होता बच्चे चाते हैं ना कि वो जो चीज़ देखे हूँ उसको apply भी करके देखें तो यह वो कह रहा है कि morality जो है उसको teach करने के लिए यह वले जो media का channel है यह बड़ा important है अच्छा heteronymous जो उसने कहा है दो concepts उसने बताए है heteronymous है और autonomous है यह two to seven years में जो पहला stage है उसमें justice for rules जो हैं हम बच्चे को दिखाते हैं कि देखें you need to just wait for your turn because your brother and your sisters are also waiting so don't take the full piece of the chicken or full piece of the pizza but you need to just wait for and you should share it with your brother and sisters तो यह rules जो है रूल है कि आपके जो parents है वो पहले बैठेंगे seats पे उसके बाद plates उनके आगे रखेंगे उसके बाद rule है कि जब आपके parents बाइट से आए आप उनको सिलाम करें rule है यह हमारे घर का कि जब हम घर में कठे होंगे तो इस तरह noise जो है वो नहीं हो कि कुछ rules आपने घर में बताये हों है बच्चों को जिसको आप follow करवा रहे होते हैं अच्छा वो जो है एक छोटा सा training हो रही है दूसरा वो कहता है जी autonomous जो है morality यह अब बच्चे में independence आ गई है यह वो बड़ा हो रहा है अब वो 10 साल यह उसे ज़्यदा है अब बच्चे ने खुर डिसाइड करना है कि मैंने जो है यह काम करना है करना बच्चपन में parents डिसाइड करते हैं कि आपने यह काम करना है आपने यह काम नहीं करना अब बच्चा जो है उसके अंदर ये वली इंडिपेंडेंसी आ गई है कि मैंने मॉरेलेटी को फॉलो करने के लिए जो है मेरे पेरेंट्स ने तो मुझे सिखाया है अब उसको खुद से जब मौका मिल रहा है तो स्कूल में जाके घर में केला है उस दिन उसने क्या किया है और चीज तोड़ी है तो बताया नहीं और किसी दूसरे को इंवाल्व कर दिया जी सार्वेंट्स को इसने तोड़ा है इस तरह भी हम करते हैं तो एंपिथेटिक नहीं होते हम इसलिए ये भी मॉरेलेटी जो है ज़रूरी है कि जो आपने किया है तो इस तरह ये वली दो स्टेजिस उसने का कि इसमें हम अपनी मॉरेलेटी को डिवलप करते हैं आगे कॉल बर्स जो है उसने कुछ स्टेजिस बताई है जिसमें सबसे पहले है जी पनिश्मेंट और अबीडियन्स बच्चे को सिखाने के लिए हम पनिश करते हैं कि ये मॉरल रूल्स जो तुमने तोड़े है तो उसको हम पनिश करते हैं ताकि वो अबीडियन्ट हो जाए लेकिन पनिश्मेंट कभी कभी तो जो है वो कभी ठीक है बेतर होती है लेकिन ज्यादा तार वो बच्चे के अंदर बगावत पैदा करती है रिबेलिन बनाती है उसको उबीडियन्स पनिश्मेंट से कभी नहीं आती उबीडियन्स जो है हमेशा आपको फॉलो करके और पॉलाइटनेस के साथ जो है बच्चे को सिखाई जाती है ये कह रहा है गॉल बग के सबसे पहले स्टेज पे पनिश्मेंट और वीडियन्स को पता होना चाहिए किस तरह से क्रियेट करनी है डिवालप करनी है फिर इंडिविज्यूरिजन एंड परपस स्टेज टू है इसमें वो कहता है जी बच्चे को सिर्फ ये ना सिखाएं कि सिर्फ तुम ही तुम दुनिया में हो और तुम बड़े इंपॉर्टन्ट और बाकी लोग जो है वो उनकी घुर्बत की वज़र से पैसे की कमी की वज़र से उसको फर्क ना सिखाएं इंडिविजियलिस्म ना सिखाएं बलके उसको कलेक्टिविज्म सिखाएं कि सारे घर के लोगों को जो है उसमें आप शेयर करें ये चीज़े है और सारे घर के फर्ज जो है वो आपके साथ है आपके दोस्त और ये ये शेरिंग इतनी बड़ी कॉलिटी है को भाई को अच्छा है बहुत अच्छा है अब आप शेयर करके खाएं इस चोटी एज में बचे शेयर नहीं करना चाते हैं उस सारी चीज़ें खुद ही खाना चाते हैं तो उनको खाने के बाद जो है वो बच्चों को एक्स्प्लेइन करना जरूरी होता है कि आपने खा लिय हो है बाकी लोगों को तो आपने खुश नहीं किया तो उसके बाद लेवल टू पे आ जाता है जी कन्वेंशनल रीजनिंग आ जाती है अब रीजन देनी है आपने लॉजिक देनी है बच्चे को किसी भी चीज़ को रूल को फॉलो कराने के लिए इंटर परसनल नॉम्स है अपस में किस तरह कि आपके जो तालुकात हैं वो कैसे हैं कि पहले चीज़ जो है वो छोटे भाई को भी दें शेर करें टॉय को शेर करवाएं अपनी गेम को शेर करवाएं फिर सोशल सिस्टम मॉरालिटी क्या है अब सोशल सिस्टम यह है कि कोई घर में मेमान आया है तो क किस तरह उसको treat करना है। हम किसी के घर में मान गए हैं तो किस तरह treat करना यह कीन करें। आपके बचों को दे के लोग इतनी बाते हैं जब आपके बचों के manners को देखते हैं। कि आज के बद वो दौा करते हैं कि यह बचे कभी हमारे घर में ना हैं। तो यह इस किसम की embarrassment से practice करें और उसके बाद आगे जो है जी community rights versus individual rights हैं कि आपके rights तो जरूर हैं लेकिन अपने अपनी streets को अपनी society को अपने school को गंदा नहीं करना अपने आपको serve करने के लिए ये भी हमने सिखाना है कहां से सीखेंगे हम अपने घरों को चुके साफ नहीं रखते हमने बच्चों को कभी responsibility ने दी कि अपना कमरा खुद साफ करें मामा सारा साफ करती है जिसके वो ये चीज़ें घर से सीकें नहीं आते और universal ethical principles universal laws क्या हैं हर इनसान की respect universally accepted है हर एक का जो है वो ethically truthful होना जो है वो भी एक universal law है ये चीज़ें बच्चों को बताना कि हर जिगह पे accepted rules यो है वो क्या है